वो गाना तो आपने सुनाई होगा रजिया गुंडों में फस गई इस वक्त सुम्बल जो है वो गुंडों में तो नहीं फसी है लेकिन घरवालों के बीद जरू फस गई है ऐसा लगता है जी हाँ जब भी नॉमिनेशन आते हैं सब को सुम्बल काफी इजी टागेट लगती है क्योंकि नॉमिनेट कर दो कोई दिक्कत नहीं क्योंकि बाहर तो होंगी नहीं मैं हूँ जोती नाहक इस वक्त ताबर तोड बिग बॉस की ख़बर सामने आई है विद प्रोमो में आपके सामने लेकर आई हूं जी हां देखे प्रोमो नहीं माफ कीजिए का लाइफ फीड इस वक्त जो है उसमें दिख रहा है क्लिरली की सुम्बल को लेकर क्या कुछ वि जो है अपने ही ग्रूब के लोगों से वो पूरा वार बरदाश कर रहे होती है सेह रही होती है तो इस वक्त मैं आपको बताने आ गई हूं कि सुम्बल तौकीर खान को लेकर यही बात सामने आई है जी हां विकास साजित से सुम्बल के बारे में ही बात कर रहे है यह देख यह प्रोमु जो है इस वक्त काफी वाइरल हो रहा है और सुम्बल वर्सिस विकास है विकास ने कल की पूरे एपिसोड में भी सुम्बल विकास की लडाई हुई थी जहांपर नॉमिनेशन्स और राशन दोनों की प्रक्रिया साथ में हुई और इस प्रक्रिया के दोरान सुंबुल जाना चाहती थी लेकिन सुंबुल को जाने को नहीं मिला विकास, सुंबुल, सुरिजिता इन तीनों में आपस में भैस होती रही जिसके वज़ा से ये तीनों ही लोग नॉमिनेट हो गए जी हाँ अगर इन्हें वैसे भी नॉमिनेशन में अगर नहीं कोई और नॉमिनेट करता तो भी इस सजा के चलते हैं जरूर नॉमिनेट हो जाते हैं सुंबुल का जो हाल घर के अंदर हो रहा है वो वाकिये हरान कने वाला है कल भी हाला कि वो खुद के लिए उन्होंने काफी स्टैंड लिया खुद के लिए वो काफी ज़दा यूनों वो लड़ी लेकिन कहीं न कहीं ऐसा लगता है कि ये काफी नहीं लग रहा है मैं आपको बता दूँ कि इस वक्त विकास जो है सुम्बल को लेकर कहते है कि इसका घर में वैसे भी कोई वजूद नहीं है सुम्बल tries to make him feel bad by reminding that she is a teenager लेकिन विकास जो है वो उसके बावजों सुम्बल के साथ बत्तमीजी करते रहे देखें यहाँ पर हर चीज़ आप बत्तमीजी पर नहीं कर सकते चाहे लड़की के साथ हो लड़के के साथ हो दोनों अगर लड़ रहे हैं दोनों लड़ेंगे दोनों भिड़ेंगे दोनों गाली गलोच होंगी दोनों तरफ से कहीं चाहेंगे चीज़े तो यहाँ पर लड़का लड़की का अंगल नहीं है बठाँ बात इतनी जरूर है कि अब सुम्बल अपने मुद्देख खुद लड़ती नज़रा रही हूं उन्हें किसी जरूरत नहीं पड़ती ऐसा लगता है